जब आपका मन हो बेचैन और कहीं नहीं लग पा रहा हो ध्यान और लॉट्स ऑफ टेंशन आपको घेर के बैठी हूँ, तो कीजिए एक काम। संगत जी, कीजिए एक काम, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, अपने प्यारे गुरु महाराज जी के पास बैठ जाइए। चाहे वो आपने किसी स्वरूप के रूप में ही गुरु महाराज जी को अपने कमरे में ही क्यों ना लगाया हो, तो वहीं बैठ जाइए और उनसे कीजिए अरदास और घंटे की प्लेलिस्ट लगाइए और मस्त मगन होके बैठ जाइए। क्योंकि संगत जी, ज़रूरी नहीं है कि आपको सत्संग करने के लिए सौ ही बंदे चाहिए या दो सौ बंदे चाहिए, आप खुद अकेले भी सत्संग कर सकते हैं प्यारे गुरु महाराज जी से <laughs> हो गया वही प्यारे गुरु महाराज जी के साथ। और गुरु महाराज जी आपको तब भी उतना ही ब्लेस करेंगे जितना कि वो सौ बंदों में बैठे हुए आपको करते हैं। तो इसलिए बिल्कुल भी टेंशन मत ले, आप अकेले भी सब कुछ कर सकते हैं, अपना कनेक्शन बना सकते हैं, अपने मन की बात कर सकते हैं अपने परम पूजनीय पिताजी से। तो हम तो बहुत बार ऐसा ही करते हैं, आप भी कीजिएगा। जयकारा मेरी माँ शेरों वाली दा बोल सांचे दरबार की जय। हे माई मेरी सच्चियाँ जोता वाली माता तुआड़ी सदा ही जय। जयकारा उच्चे भवना वाली दा बोल सांचे दरबार की जय। जय माता रानी, कोटि कोटि प्रणाम माँ। जय माँ, जय माँ, जय माँ। माँ मेरी दर्शन दे रही है भक्तों, माँ अपने बच्चों को दर्शन दे रही है। Jai Mata Di, Jai Mata Di, जय मेरी माँ। शुक्राना मेरी माँ, मेरे मुंह से शुक्राना वर्ड ही निकलता है आजकल। शुक्राना शुक्राना शुक्राना, अनंतम शुक्राना मेरे प्यारे गुरु महाराज। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे एक अलग सा ही मिरेकल शेयर करूंगी और आप बोलोगे कि पता नहीं ये पागल हो गई है, तो सच्ची में लिटरली मैं पागल हो जाती हूँ फ्रेंड्स। ये जो हमने आज कितने दिन हो गए हैं जब से स्थापना की हुई है, I think इक्कीस को स्थापना की थी और आज कितनी डेट है, आज आठ या नौ डेट है, हाँ आठ या नौ तारीख है शायद, हाँ नौ तारीख है। तो फ्रेंड्स तब से ये गुब्बारे रोज़ नीचे गिरते हैं, रोज़ नीचे गिरते हैं, लेकिन ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे संगत जी। मैं आपके साथ शेयर करूँ, आज भी आ, मतलब यहाँ से गुब्बारे गिरे हैं ऊपर से, और अगर आप टेप गिनेंगे तो ये देखिए एक, ये दो, ये तीन और ये चार और ये पंखे के नीचे पाँच, तो पांच जगह से गुब्बारे गिरे हैं। लेकिन मैं रोज़ नोटिस करती हूँ यहाँ एक्स्ट्रा गुब्बारे होते हैं संगत जी, ये कहाँ से आते हैं I don't know. ये देखिए, हाँ मैं कल भी गिन रही थी, कल भी एक्स्ट्रा थे। ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पाँच। ये पांच जगह के गुब्बारे हैं और दो जगह के फिर एक्स्ट्रा हैं, दो नहीं तीन जगह के। ये इसका एक फुस हो गया है गुब्बारा, एक, दो और ये तीन। तो टोटल पांच जगहों से टेप उतरी हुई है। तो पांच जगह के गुब्बारे हैं ये। और ये भी लगा हुआ है, ये भी लगा हुआ है, पंखे के सेंटर वाला भी लगा हुआ है, वहाँ साइड्स पे भी लगा हुआ है। तो ये तीन पेयर एक्स्ट्रा हैं, ये समझ नहीं आती संगत जी कहाँ से होता है। और मैं रोज़ काउंट करती हूँ, रोज़ मैं देखती हूँ ऊपर की ओर कि कितनी टेपें उतरी हुई हैं, क्योंकि टेप तो वहीं पे चिपकी है, टेप तो नहीं आई नीचे। ये देखिए, ये मैं क्लोज़ करके दिखाती हूँ, ये ये टेप है जिस पे गुब्बारे चिपकाए गए थे। तो संगत जी लिटरली मैं हैरान हो जाती हूँ। तो ये गुरु जी की कौन सी कृपा है, गुब्बारों वाली कृपा, ये मुझे नहीं पता। गुरु जी क्या क्या करते हो आप, हर जगह मुझे ऐसे अचंभा सा कराते हो। तो फिर वही बातें मैं जब शेयर करती हूँ तो कहीं ना कहीं मैं पागल से दिखती हूँ गुरु जी। तो कोई बात नहीं, आपके नाम से मुझे कोई पागल भी कहे तो मैं खुश हूँ। तो इसीलिए तो मैं कहती हूँ, होनी में कमली हो गईयां, होनी में कमली हो गईयां, नाम तेरा जप के, नाम तेरा जप के, नी मैं कमली हो गईयां, नाम तेरा जप के, नाम तेरा जप के, नी मैं कमली, ओ नी मैं कमली, ओ नी मैं कमली हो गई हाँ, नी मैं कमली हो गई हाँ, नाम तेरा जप के। तो संगत जी जो कमली शब्द है, कमली का मतलब होता है पागल। पागल वो वाली पागल नहीं जो फिल्मों में दिखाते हैं, पागल मतलब पंजाबी वर्ड है ये कमली, कि जो किसी के प्यार में पागल हो जाता है, जैसे भगवान, प्रभु, ईश्वर, अपने इष्ट देव के प्यार में पागल होने वालों को बोला जाता है कमली। पंजाबी कहते हैं ना, नहीं तो कमली हो गई हैं, पागल हो गई हैं। तो वही हाल मेरा हो गया है, क्योंकि गुरुजी मुझे नज़ारे ही ऐसे ऐसे दिखाते हैं, मैं क्या करूँ संगत जी। तो अभी ये गुब्बारों वाला नज़ारा दिखाया, मैं दो तीन दिनों से नोटिस कर रही थी, पर मुझे लग रहा था कि ये मेरी बेवकूफ़ी है, बट नहीं, लिटरली आई मैंने सारा कुछ काउंट करके किया तो मैंने देखा नहीं, ये एक्स्ट्रा गुब्बारे हैं और एक्स्ट्रा कहाँ से आए हैं पता नहीं। जय गुरु जी। तो इसको भी एक तरह की ब्लेसिंग मानिए प्यारे गुरु महाराज जी की। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मेरे साथ लगा लीजिए हाजिरी। जय जय गुरु जी, जय जय गुरु जी, धन धन गुरु जी, धन धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी, वाह वाह गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मैं तो भाई जयकारा लगाऊंगी क्योंकि मेरे मुंह से निकलवाते हैं ये जयकारा मेरे प्यारे गुरु महाराज जी का। बोल सांचे दरबार की जय।
तो जल्दी जल्दी से किचन में जाती हूँ प्यारे गुरु महाराज जी के लिए ब्रेकफास्ट बनाने। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी। और संगत जी मैं आपको बता दूँ, जिन्होंने इस तरह का स्थान दिया होता है, गद्दी बनाई होती है, उनके लिए ज़रूरी है रोज़ रोज़ गुरु महाराज के साथ भोग प्रसाद लगाना गुरु महाराज जी को। अगर ऐसे ही आपने सिंपली वे में अगर अपने घर में ऐसे स्वरूप लगाया हुआ है अपने रूम में या अपने मंदिर में, तो इतना ज़रूरी नहीं है। अगर आप नहीं कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है संगत जी, मैं आपको पहले ही बता दूँ। जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी my dear YouTube family. तो प्यारी फैमिली, आज बाहर बहुत ही ज़्यादा ठंड है और ठंड में क्या होता है, जब आपके घर के काम काज निपट जाते हैं तो मन करता है कि बस ब्लैंकेट में पड़े रहें। तो मैं भी आ गई हूँ बिस्तर में और हस्बैंड भी मेरे घर पे ही हैं, तो इसीलिए आज गुरु दरबार में सत्संग था तो मैं नहीं गई हूँ, क्योंकि संगत जी मैं आपको बता दूँ पिछले दो दिनों से मेरे हस्बैंड बीमार हैं, उनको फीवर हो गया है। तो प्यारे गुरु महाराज जी कहते हैं सबसे पहले अपना घर परिवार और उसके बाद गुरु दरबार। तो इसीलिए आपसे मैं क्षमा चाहती हूँ फ्रेंड्स कि मैं आज गुरु दरबार नहीं आ रही हूँ सत्संग में। और वैसे भी पिछले काफ़ी दिनों से मुझे टाइम नहीं लग पाता था, कहीं ना कहीं सत्संग होता था, बट आज फ्री थी वैसे, लेकिन हस्बैंड बीमार है अब तो कोई बात नहीं, घर से ही मैं हाजिरी लगा लूँगी। और आज मुझे मौका मिला है आप सबसे शेयर करने का, जैसे कि बहुत सारी संगत ये जानना चाहती थी, बहुत सारा परिवार के लोग हैं जो ये जानना चाहते थे, और बड़ी बार मुझे उन्होंने कमेंट सेक्शंस में भी कहा हुआ है कि आंटी जी आपका कनेक्शन गुरु महाराज जी से कैसे बना। तो वही मैंने सोचा क्यों नहीं इस मौके का फ़ायदा उठाया जाए। घर पे शांति भी है, ये बेटी भी जा रही है अभी अपना कंप्यूटर पे और बेटा भी गया है ट्यूशन। तो जब शांति का माहौल होता है तो मुझे आपसे बातचीत करना बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो बैठ गई हूँ मैं अपनी रजाई में। तो आज मैं आप सबसे शेयर करूँगी कि मैं और गुरुजी, यानी कि मेरा और गुरुजी का कनेक्शन कैसे बना है। और बहुत ही लंबी स्टोरी है फ्रेंड्स, शॉर्टकट में बताऊँगी, लेकिन सच्ची में लिटरली गुरुजी ने मुझे खुद कनेक्ट किया है, ये मैं बात कहूँगी। मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ कि मुझे गुरुजी ने खुद कनेक्शन बनाया, मेरे अंदर विश्वास जगाया, मेरे अंदर आस्था जगाई अपने प्रति, वरना मैं नहीं मानती थी संगत जी गुरुजी को। रियली विश्वास कीजिएगा। जा रहे हो आप बेटा? बाय। तो वो मेरा पापा वो मंदिर में बैठे, पापा को बोला आ जाओ बिस्तर में। हाँ जी आ जाओ आ जाओ। आप कौन से टाइम की जगह आ रही हो? जगाई तो है। अच्छा अच्छा ठीक है। प्यारी संगत जी, मेरे अंकल ने अंदर चला लिया है गुरु महाराज जी का सत्संग। एक घंटे की प्लेलिस्ट उन्होंने लगा ली है, तो वो अंदर बैठे हुए पूजा कर रहे हैं। तो जैसे ही हमारा सत्संग कंप्लीट होता है गुरु महाराज जी का, तो संगत जी मैं आपको फिर से ज्वाइन करती हूँ और फिर मैं आपको सुनाऊंगी कि कैसे मेरा और गुरु जी का कनेक्शन बना, क्योंकि वो अकेले बैठे हुए हैं तो मैं भी उनके पास जाती हूँ। जय गुरु जी। तो संगत जी मेरे अंकल जी आ गए हैं। तो बात रही गुरुजी से कनेक्शन की, तो ये जो मेरे अंकल जी हैं इनका कनेक्शन 2016 में बन, बन गया था गुरुजी से, है ना? 2016 की 17?
हाँ 2016 में मेरे अंकल कनेक्ट हो गए थे गुरुजी से और मुझे भी कहते कि अनु ये गुरुजी की हैं हमारे तो इनसे कनेक्शन बना तो ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं तो ये मुझे हर रोज़ बोलते। तो मैं कहीं ना कहीं नहीं मानती थी और मतलब मेरे घर का आलम ऐसा हो गया था, मैं इनको टॉन्ट मारती थी। संगत जी देखिए, कहते हैं ना जब सत्संग सुनाना है तो उसमें ज़रा सा भी झूठ नहीं होना चाहिए, तो मैं ज़रा सा भी झूठ नहीं बोलूँगी, कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि जो हुआ है मैं वही बताऊँगी। तो मेरे घर का आलम ये हो गया था, ये जब भी फेसबुक खोलते थे तो गुरुजी को <laughs> देखते थे, तो इनको जैसे ही पता चलता मैं देख रही हूँ तो ये बंद कर देते थे। उसका कारण ये था क्योंकि मैं इनको ताना मारती थी कि पता नहीं कौन सी कोई गर्लफ्रेंड या कोई औरत इनकी कोई <laughs> यही बोलती थी ना कि उसके कोई गुरुजी हैं जो इनको मानने के लिए बोल रही है तो ये मान रहे हैं। तो इनको इतना डर हो गया था मुझे जब भी मेरे सामने कभी भी गुरुजी की मतलब वो फेसबुक पे खोल के नहीं देखते थे, इनको पता था ये टॉन्ट मारेगी। तो संगत जी यूँ चलता रहा चलता रहा और 2016 हुआ, 2017 हुआ और 2018 में मैं शिफ्ट हो गई कटरा से जम्मू, क्योंकि उससे पहले मैं मैं कटरा में रहती थी। बहुत सारे संगत ये नहीं जानती होगी तो मैं आज बता दूं, 2018 से पहले हम लोग कटरा में रहते थे। तो 2018 में मैं यहाँ शिफ्ट हुई हूँ और मेरे अंकल का कनेक्शन 2016 में ही बन गया था, कटरा में ही बन गया था। तो ऐसे सिस्टम चलता रहा और जब 2018 में हम लोग यहाँ शिफ्ट हुए हैं तो जैसे शिफ्ट हुए हैं उसके कुछ ही महीनों बाद कोरोना महाराज जी आ गए, जिसकी मार पूरी दुनिया ने झेली है। तो संगत जी उन दिनों मेरे हस्बैंड रोज़ अप डाउन करते थे क्योंकि इनकी शॉप कटरा में थी। और एक रात ऐसा हुआ कि कोरोना जब पीक पे था और तीन महीने के हॉलीडेज़ पड़ गए थे, अनाउंस हो गया था कि तीन महीने कोई दुकानें नहीं खुलेंगी, बट जो एक बिजनेसमैन है वो तीन महीने के लिए घर पे नहीं टिक के बैठ सकता। तो फिर भी मेरे हस्बैंड जाते थे कटरा, तो उस रात भी ये कटरा गए हुए थे और मेरी एक्चुअली इनके साथ थोड़ी <laughs> अनबन हो गई थी। भाई अब पति पत्नी है तो नज़र लग जाती है प्यार को, लड़ाई भी ज़रूरी है। तो हमारी अनबन हो गई थी और ये अब भी ऐसे मुंह फुला के बैठे जैसे अब भी अनबन हुई होती है। <laughs> अब नहीं हुई है फ्रेंड्स, <laughs> ये बीमार हैं दो तीन दिन से ना, बेचारे ढीले डाले हो गए हैं। जय गुरु जी तो बोल दो सभी को।
जय गुरु जी।
इतने धीरे <laughs> अभी लड़ना हो तो ऐसे जोर से बोलेंगे, तो ये तो चलता रहेगा।
जय गुरु जी।
तो मैं आपसे बात कर रही थी, उस रात ये कटरा में थे और मैं यहाँ इसी ही सेम रूम में मैं बैठी हुई थी, बैठी नहीं थी एक्चुअली, सोई हुई थी। मैं इस साइड लास्ट के यहाँ कोने में सोई थी और यहाँ सेंटर में मेरा बेटा सोया हुआ था और लास्ट में वहाँ बेटी सोई हुई थी। तो हम तीनों एक ही बेड पे सोए हुए थे। रात का टाइम मैंने उस वक्त नहीं नोटिस किया, ढाई तीन बजे, वो तो मैंने जब आपको सवा तीन बजे फ़ोन किया, लेकिन जब मैं सोई थी ये नहीं पता मैं कितने बजे सोई हूँ।
ढाई तीन बजे।
तो संगत जी मैं सोई थी कि मेरे कानों के पास एक हवा का झोंका सा आता है, जैसे हम फिल्मों में नहीं देखते ऐसे इस तरह से हवा आती है ऐसे गोल गोल उड़ती हुई, तो ऐसे इस तरह से मेरे पास एक हवा का झोंका आता है जो कि इतना फ्रेगरेंस्ड है, इतनी खुशबू वाला है कि शायद ही वो वाली फ्रेगरेंस आज तक मुझे फील हुई हो, मुझे कभी फील नहीं हुई संगत जी। वैसे उसके बाद फ्रेगरेंस, वैसे बहुत सारी फ्रेगरेंसेस मुझे आती हैं अगरबत्ती की, धूप की, रोजेस की, बट लिटरली वो जो फ्रेगरेंस मैं याद करती हूँ ना, वो दोबारा मुझे कभी नहीं आई। तो एक हवा के झोंके की तरह एक फ्रेगरेंस ही आई और मैं उसे ऐसे सूंघ रही हूँ सोए सोए, आहा इतनी अच्छी खुशबू मैं फील कर रही हूँ। और मेरे कानों में कोई बोलता है ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। तो मैं उठ गई, मैंने कहा ये क्या, तो मैं डर गई एक्चुअली संगत जी, क्योंकि मैंने घड़ी पे टाइम देखा तो तीन बज रहे हैं। तो मैंने कहा शायद मुझे कोई बहम है। मैं फिर से सो गई संगत जी। और मैं जैसे ही फिर से सोई हूँ, फिर से मेरे पास वो हवा का झोंका आया और फिर से मेरे कान में बोला। और जब दूसरी बार ऐसा हुआ तो मैं सच्ची में लिटरली डर गई संगत जी। ये मैं अपना पहला सत्संग शेयर कर रही हूँ, इसके बाद तो बहुत सारे सत्संग हैं मेरे पास। ये पहला सत्संग है कि मैं कैसे, जो स्टार्टिंग में जो मेरा कनेक्शन बना था गुरुजी से, कैसे बना। तो संगत जी यहाँ जो बीच में जब मेरा बेटा सोया हुआ था तो मैंने उसे हिलाया, मैंने कहा कृष्णा क्या कर रहा है, ये क्या मतलब मेरे कान में बोल रहा है। तो वो मुझे कहता आप पागल हो गए हो, मुझे भी नहीं सोने दे रहे हो, खुद भी नहीं सो रहे हो। बात आई गई हुई, लेकिन मेरे मन में डर सा हो गया। और ऊपर से अकेली पहली बार, मतलब जम्मू नए घर में मैं अकेली, हस्बैंड के बिना, बच्चे तो थे बट आदमी का साथ अलग ही होता है संगत जी। तो मैं डर गई और मैंने क्या किया, मैंने जल्दी से यूट्यूब खोला, क्योंकि सारी चीज़ों के आजकल खाने से लेके और सोने मरने जीने तक के सोल्यूशन यूट्यूब में ही मिलते हैं, गूगल में मिलते हैं। तो मैंने सर्च किया कि अचानक खुशबू आए तो क्या होता है, जब कान में कोई बोले तो क्या होता है। तो संगत जी आप बिलीव नहीं करोगे, इतनी वीडियोस खुलने लगी। <laughs> किसी पे आए कोई भूत प्रेत का साया आप पर वास कर गया है, कोई जिन्न की आत्मा आप में आ गई है जो आपके इर्द गिर्द चक्कर लगा रही है। संगत जी मैं डर गई, मैं कांप गई संगत जी। और मैं भूल गई कि मेरे पति के साथ मेरा कोई पंगा चल रहा है, तो मैंने तुरंत इनको फ़ोन मिला दिया, टाइम भी नहीं देखा मैंने। तो जब मैंने इनको फ़ोन मिलाया तो उस वक्त कितना, तीन सवा तीन हो रहे थे, है ना, सवा तीन हो रहे थे, तीन,
वही तीन साढ़े तीन।
सवा तीन हो रहे थे, सवा तीन। तो जैसे ही मैंने, मतलब मैंने टाइम उस वक्त एग्जैक्ट नहीं देखा, बट हाँ जब फ़ोन रखा तो इन्होंने मुझे तब कहा था कि इस टाइम पे तो क्यों फ़ोन कर रही है, तो, तो मैंने घड़ी देखी थी, सवा तीन हो रहे थे। तो संगत जी हुआ जूँ, मैं डर गई और मैंने इनको फ़ोन मिला दिया और अभी एक रिंग भी नहीं हुआ होगा, ऐसे हल्की सी धुन भी नहीं बजी होगी फ़ोन की, रिंग भी नहीं, तो इन्होंने फ़ोन उठा लिया। तो मैं इनको छूटते ही खाने पड़ गई। मैंने कहा क्या बात है, आधी रात को फेसबुक पे लगे हुए हो, इतनी जल्दी फ़ोन उठा लिया। तो ये मुझे कहते मैंने तो उठाया, तूने क्यों किया मुझे? तू भी तो आधी रात को जागी हुई है। तो फिर मैं सब भूल बाल के मैंने इनसे अपने मन की बात शेयर की, जो मेरे अंदर एक डर बैठ गया था। तो ये मुझे कहते, रुक। तो इन्होंने मुझे एक स्क्रीनशॉट खींच के भेजा संगत जी, और स्क्रीनशॉट जब खींच के भेजा तो उसके बाद फिर उन्होंने मुझे बताया, क्योंकि संगत जी ये उन दिनों कटरा में रह रहे थे, मेरी एक भाभी हैं उनके घर पे, तो जब इनका टाइम पास नहीं होता था तो रात को ये यूट्यूब यूट्यूब नहीं कहा, फेसबुक पे फेसबुक पे
मैं गुरु जी के भजन डाउनलोड करता था।
भजन डाउनलोड करते थे ये रात रात को। लेकिन उस दिन आप बता रहे, ये यूट्यूब में सत्संग देख रहे थे, मेलबोर्न में हो रहा था, क्योंकि संगत जी हमारे इंडिया में जब रात होती है तो वहाँ डे होता है, तो वहाँ लाइव सत्संग चल रहा था मेलबोर्न में, ऑस्ट्रेलिया में। तो इन्होंने मुझे उसका स्क्रीनशॉट खींच के भेजा और मुझे बताया कि मैं सत्संग सुन रहा था और मन ही मन में गुरुजी से प्रे कर रहा था कि मेरी वाइफ को भी अपने साथ कनेक्ट करो। ऐसा ही हुआ था?
हम्म।
इधर देख के बताओ ना।
हाँ बाबा।
<laughs> बताओ, खुद बताओ क्या हुआ था, थोड़ा जोर से बोलो।
नहीं, ऐसे ही बोला था मैंने, यही कहता था।
तो इन
ये बोलते थे ये गुरुजी ऐसे ही हैं, टीरे से हैं, ये ये ऐसे ही हैं जैसे, हाँ जो सच्चा है वही है।
<laughs> टकले पागल,
ये कहते हैं ये नहीं नहीं, वो जो सच्चाई सच्चाई है वो हर उन दिनों गुरुजी का वही चलता था ना।
ये सच्चाई है फ्रेंड्स, सच्ची बात। एक्चुअली मैं कहती थी कि ये टकले से हैं, टींडे से
आज वही गुरुजी इनके इनके पिताजी बन गए हैं।
<laughs> तो संगत जी लिटरली यही वर्ड्स थे मेरे, इन्होंने जो बताया है, मुझे माफ़ी देना गुरु महाराज, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। और प्यारी संगत जी अगर आपको भी कुछ बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी मांगती हूँ, बट मैंने जब सोचा है कि जो मेरे साथ बीता हुआ है वही आपके सामने लाना है, तो यही मेरे वर्ड्स थे। मैंने कहा ये गुरु जी कहाँ से लगते हैं, ये तो ऐसे <laughs> बगैम्बो खुश हुआ, मतलब ऐसे गुंडे लगते हैं एक्चुअली। मैंने कहा ये कहाँ से गुरु है?
कहने का मतलब वही है, सॉरी और वर्ड में कोई गलती हो, लेकिन मतलब ऐसे ही उन दिनों दौर भी वैसे ही चल रहा था ना, कि जैसे आसाराम बापू हो गए दौर लेकिन पता नहीं क्यों ये गुरु जी को जब मैंने फेसबुक, मेरे को, मैं तो फेसबुक से कनेक्ट हुआ था, मैंने फर्स्ट टाइम उसी में देखा था और मैं कनेक्ट हो गया था, मुझे अट्रैक्शन होना शुरू हो गई थी।
हाँ, गुरुओं के बड़े ऐसे कांड हो रहे थे।
मैंने इनसे बोला था अनुराधा आंटी से कि भाई मेरे को ना पता नहीं ये गुरु जी क्यों सही लगते हैं, बाकी मेरे को कोई सही नहीं लगता, लेकिन ये मेरे को सही लगते हैं। और वो ऐसे वो ऐसे ही नेचुरली होना शुरू हो गया और मैं दिन ब दिन डे बाय डे इनको लाइक एंड शेयर करना शुरू कर दिया, जय गुरु जी लिखना शुरू कर दिया, फिर क्या कहते हैं शुक्राना गुरु जी लिखना शुरू कर दिया, लिखना शुरू कर दिया।
हाँ, शुक्राना गुरु जी। और मेरे से डरते थे, मेरे सामने ये नहीं खोलते थे।
और धीरे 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 ऐसे हो गया। और मेरे को ये होता था तब दुख लगता था कहीं, जब मैंने इनको मानना शुरू किया ना, मुझे कई लोग ऐसे बड़ा नेगेटिव थॉट्स देते थे, यार वो केड़ा तेरा गुरु। आज मुझे बहुत खुशी होती है कि यार जम्मू में, मैं नहीं कहता कि मैं ही मानने वाला हूँ, क्योंकि नहीं पता हो सामने नई चीज़ आई हो तो वो एक बात अलग है, लेकिन उन दिनों मैं अकेला ही था, तो जिसमें मैं मैं मानता था, मैं जिसकी भी शॉप पे जाता था सब लोग मेरे को हाँ, पर सामने नहीं थे, सामने नहीं थे।
नहीं मानते और भी लोग होंगे, बट हाँ हमारे सामने।
फिर मैंने जिनकी जिस शॉप से मेरा कनेक्ट हुआ, जिनसे मैं काम करता हूँ, उन्होंने मेरे से स्वरूप भी मंगवाए और वो भी मेरे को जय गुरु जी बोलना शुरू हो गए। मुझे खुशी होना शुरू हो गई कि भाई ये भी बाकी मैं नहीं हूँ अकेला, और भी हैं। और धीरे धीरे आज तो मैं क्या शॉर्टकट में तो यही बोल रहा हूँ कि बड़ी खुशी होती है इस चीज़ की कि चलो भाई आज सारे गुरु जी के बारे में जानते हैं सबको, तो बस यही मेरा प्रार्थना मेरी स्वीकार हो गई।
सबसे ज़्यादा खुशी आपको यही है कि मैं मानना शुरू हो गई।
हाँ। नहीं, बात वो नहीं है, वो एक अहम आ जाता है मुझे, वो अहम की नहीं है, मुझे बस ये खुशी है कि कि चलो जिस लाइन में लिख रहा था बाकी लोग भी इसमें हुए, और मैं और भी चाहूँगा जितने से ज़्यादा हो सके मैं उतना करने की कोशिश करूँगा।
तो संगत जी गुरु जी कोई गलत नहीं होते, जैसे हमने बीच में आशाराम बापू जी का नाम लिया है तो संगत जी वो भी गलत नहीं होंगे या हैं या जो भी है, बट हम जब तक अपनी आंखों से नहीं देखते हैं किसी को तो हम कुछ नहीं कहेंगे। वैसे उन दिनों धर्म गुरुओं के बारे में काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं हो रही थी, इसीलिए मेरा मन नहीं मानता था, तो मैं आप आपसे अपना सत्संग शेयर कर रही थी। बात कहाँ की कहाँ पहुँच गई, अंकल का अंकल ही शेयर करना शुरू हो गए, कहीं ना कहीं आपको पता चल गया कि ये कैसे जुड़े थे। तो मेरे अंकल जो हैं ये फेसबुक से जुड़े थे और मेरा जो कनेक्शन है मैं बता रही थी कि रात के पौने तीन बजे मेरे कान के पास एक हवा का झोंका आता है जो कि बहुत ही खुशबूदार झोंका था, और मेरे कान में कोई बोलता है ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, मंत्र जाप दो बार। और उसके बाद मैं यूट्यूब में मैं करती हूँ सर्च और उसमें तरह तरह के वीडियोस आते हैं जिनसे मैं डर जाती हूँ, और डर के कारण मैंने अपने हस्बैंड को फ़ोन मिलाया और इन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट खींच के भेजा कि देखो मैं ये मेलबोर्न में लाइव सत्संग चल रहा था तो मैं ये देख रहा था और मन ही मन में प्रे कर रहा था कि हे गुरु महाराज मेरी वाइफ को भी कनेक्ट करो। तो इस तरह से जो फर्स्ट कनेक्शन मेरा गुरु महाराज से बना वो ये था। इस तरह से मुझे कनेक्शन कनेक्ट किया गुरु जी ने। बट संगत जी वो कहते हैं ना, क्या कहूँ अपने लिए, कुत्ते की दुम पूंछ सीधी नहीं होती। तो मैं दो दिन तो बहुत गुरुजी गुरुजी करती रही, मेरे गुरुजी गुरुजी, पर तीसरे दिन फिर से अपनी औकात में आ गई संगत जी और मैं भूल गई। मैंने कहा ऐसे ही ड्रामा है ये, कोई कुछ नहीं है गुरुजी गुरुजी। दो दिन तो मुझे बहुत जुनून चढ़ा, क्योंकि संगत जी मैं आपको बता दूं हमारे घरों में शुरू से वैष्णो माता, वैष्णो देवी, चंडी माता का ही नाम लिया जाता था और गुरुओं से मैं हमेशा दूर रहती थी। बट जब भी मैं कभी इन गुरु जी के बारे में कुछ गलत कहती तो ये मुझे कहते मत बोल, पाप लगेगा, ये गुरु जी इस दुनिया में है भी नहीं, तो फालतू मत बोला कर। फिर भी मैं कहीं ना कहीं कुछ बोलती रहती थी।
मेरा मेरा उसमें जब हमारे घर में गुरु जी का स्थान बना है तब यहाँ पे गुरु जी का स्वरूप नहीं मिलता था।
हाँ, यहाँ नहीं मिलता था।
यहाँ नहीं मिलता था जम्मू में। पता नहीं क्यों मेरे मन में था कि यार मैं गुरु जी का स्वरूप लाऊं। मैं सोचता था कब मैं दिल्ली जाऊंगा, कब मैं वहाँ से ही मेरे को ब्लेसिंग मिल सकती है, तो वहाँ पे सदर मार्केट है, वहाँ से मैं ब्लेसिंग लाऊंगा और बांटूंगा भी। तो मेरे पास कभी कोई ब्लेसिंग होती नहीं थी, कोई स्वरूप होता ही नहीं था, पता नहीं।
तो आज देखो
और देखो मतलब कहने का मतलब ये मैं घर से बाहर निकला, इसको बताइए, कहती कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा मैं गुरुजी का स्वरूप लेने जा रहा हूँ। <clears throat> कहती वो कैसे, यहाँ तो मिलता नहीं है। लेकिन मेरे मन में था कि मैंने कहा नहीं मैं जा रहा हूँ, मेरे को मिल जाएगा, मेरे को मिल जाएगा, मेरा मन कह रहा है मेरे को मिल जाएगा। मैं यहाँ से पकड़ंगा गया, वहाँ पे शॉप्स वगैरह ढूंढी और मैं एक एक शॉप पे गया तो उनकी,
अंकल जी आज मेरी बारी थी अपना कनेक्शन बताने के, पर चलो गुरुजी जैसे चाहते हैं।
चलो इकट्ठा मेरा और आपका एक ही है, एक ही परिवार का है।
जी जी। नहीं, आपका अलग परिवार एक है।
कहने का मतलब ये है ना कि वो स्वरूप मेरे को कैसे प्राप्त हुआ, मतलब वो जिसकी मैं शॉप पे गया तो वहाँ पे एक छोटी सी बेटी मिली, उसने बोला, मैंने उनको बोला था गुड़ी, मैंने अपने मोबाइल से दिखाया कि मेरे को ये स्वरूप चाहिए, मेरे को क्या ये मिल सकते हैं? उन्होंने कहा अंकल जी ये तो हमारे भी गुरु जी हैं। मैंने कहा वाह, ये तो फिर तो मेरा काम बन जाएगा। मैं कहा मुझे स्वरूप ये चाहिए, कभी मिल जाएगा। फिर उन्होंने मेरे को एक लैब में लेके गए, वहाँ से मैंने वो स्वरूप बनवाया, वो बनवा के फिर मैं अपने घर में लाया, फिर मैंने वो घर में लाना शुरू किया। जो वजन जो मैं भरता था ना, आज मुझे मैं समझ में आया कि गुरुजी ने मेरे को ये काम मुझे क्यों सौंपा। वो इतने मैं वजन जमा वो इकट्ठे करता था, कलेक्शन इकट्ठी करता था।
कलेक्शन करते थे।
आज किसी भी सत्संग में जाता हूँ, वो वो वजन जब वो लगते हैं तो आज मैं गुरु जी की वो समझता हूँ महिमा कि ये इन्होंने मेरे से क्यों करवाया, कैसे करवाया। वो भजन जब भी लगाता हूँ सब मगन मुग्ध हो जाते हैं। और मैं भी हाँ, जो भी होता है, जो भी होता है, वो बड़ा सुकून सा मिलता है कि यार ये तो मैं सोचता भी नहीं, मैं तो गाने भरता था, अच्छे अच्छे कलेक्शन भरता, मुझे गाने सुनने का शौक था और आज भी है, क्योंकि म्यूजिक तो मेरा को शुरू से है, चाहे नए गाने हो पुराने हो, मेरे को पास कलेक्शन कलेक्शन मेरे पास अच्छी होती है।
मंत्र मुग्ध हो जाते हैं बाबू। <laughs> म्यूज़िक फोबिया इनको।
और गुरुजी की मेरे पास इतनी अच्छी कलेक्शन हो जाएगी ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। वो पता नहीं वो मतलब होता चला गया, होता चला गया।
होता चला गया।
और वो ब्लेसिंग मेरे को पहली बार रिहाड़ी में मिली थी। मेरा मैंने नई नई शॉप खोली थी तो कस्टमर आया था, तो उन्होंने कहा ये आपके गुरुजी, मैंने वहाँ पे स्वरूप लगाया था, कहते ये आपके, आप इनको मानते हो? मैंने कहा हाँ मैं भी इनको मानता हूँ। उन अंकल का नाम बानू है, वो आए थे तो उन्होंने, मैंने कहा यार मेरे को ना ब्लेसिंग बड़ा शौक है। वो फटाफट अपने घर में गए और उन्होंने मेरे को एक ब्लेसिंग दी, वो लॉकेट दिया।
लॉकेट लॉकेट सब रूप दिया था।
उसके बाद फिर पता नहीं क्या है, अब तो गुरुजी ने तो ब्लेसिंग ब्लेसिंग कर दी है।
<laughs> ये नहीं है कि हमारे पे मतलब नोट शावर किए हैं कि पैसा आ गया, लाइफ हमारी आज भी वैसी ही है, अप डाउन अप डाउन, सुकून दिया है, सुकून।
पर ये इतना जरूर है, मैं मानता हूँ, हम मानते हैं भाई जरूरी नहीं है। गुरु जी कहते हैं मेरे को, मेरे को मांगो, मुझसे मांगो नहीं, मुझसे मैनू मन्नो, जो ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਹੀ ਹੋਏਗਾ मैं वही करना। अब हमने जब या तो surrender करो पूरी तरह, पूरी तरह surrender कर दो, हमने तो किया हुआ, अब जो होगा वही होगा जो वो चाहेंगे।
ठीक है, मारेंगे तो वो है नहीं, तारेंगे ही तारेंगे। जो गुरु जी के संग साथ आपका नाम जुड़ गया तो उससे बढ़िया और क्या चाहिए।
तो संगत जी मैं तो गुरुजी से एक ही गुहार लगाती हूँ, मारो या तारो। तो कोई भी प्यो, कोई भी जो ईश्वर, कोई भी भगवान अपने बच्चों को मारता नहीं है, उनकी परीक्षा ज़रूर लेता है, तारता ही तारता है। बस हमें वो परीक्षा में सफलता प्राप्त खुद करनी है। तो अंकल जी ने अपना कनेक्शन बताया, तो फिर मैं जैसे बता रही हूँ कि दो दिन मेरे सिर पे भूत सवार रहा गुरुजी गुरुजी, बट संगत जी तीसरे दिन कहीं ना कहीं मैं अपनी औकात में आ गई, बीइंग ह्यूमन कि जैसे इंसान होता है, तो मैं माता रानी माता रानी ही करने लगी। और मैंने एक दिन ये शाम को हम सारे बैठे हुए हैं अपने कमरे में, तो मैंने अपने हस्बैंड से कहा क्या बात है, आपके गुरुजी की कोई फेरी नहीं हुई है? क्योंकि एक्चुअली जिस दिन से मुझे मेरे साथ ये हुआ था ना, तो दो दिन मेरे घर पे ना फ्रेगरेंसेस आना शुरू हो गई थी। मेरे घर में से गुरुजी का साया सा दिखता था, ऐसा लगता था वो ऊपर स्टेयर्स पे गए हैं, नीचे आए हैं। तो दो, जब दो चार दिन नहीं हुआ ऐसा, तो मैंने इनसे मजाक मजाक में कहा मुझे लगता है आपके गुरुजी चले गए हैं, कहीं आए नहीं है, क्योंकि मैं पूरी तरह संगत जी कनेक्टेड नहीं थी। तो हम लोग यहाँ इसी रूम में ज़्यादातर हमारा जो टाइम स्पेंड होता है ना, मेरे इसी रूम में होता है, जो कि मेरे फर्स्ट फ्लोर, ये पहली मंजिल क्या बोलते हैं उसको, ये मेरा घर ट्रिपल स्टोरी है, तो जो फर्स्ट स्टोरी में ये जो है तो मैं इसी में मस्त रहती हूँ, मगन रहती हूँ, तो ऊपर बहुत ही कम जाती हूँ। तो इधर ही बैठे बैठे मैंने ऐसा कहा, तो मेरी बेटी अपने रूम में ऊपर वाले पोर्शन में बैठी हुई थी, तो उसको कोई भी नहीं पता कि हमारे में आपस में क्या बातचीत चल रही है। तो अचानक से वो चिल्लाने लगी, मम्मा मम्मा पापा जल्दी ऊपर आओ, जल्दी ऊपर आओ। तो हम घबरा गए, हम मैंने सोचा पता नहीं बहन भाई का कोई पंगा हो गया। तो बट लिटरली जब हम ऊपर गए हैं तो मेरी बेटी बोलती है, उन दिनों संगत जी मेरा जो मंदिर था वो ऊपर वाले पोर्शन में था, आपने पहले देखा भी होगा बहुत सारी वीडियोस में। तो मैं ऊपर गई हूँ तो मेरी बेटी के रूम में इतनी फ्रेगरेंस थी संगत जी, बिलीव कीजिए इतनी फ्रेगरेंस थी कि जैसे करोड़ों गुलाब खिल गए हैं उसके कमरे में। और मेरी बेटी ने बताया, मम्मा मंदिर में जो पापा ने स्वरूप रखा हुआ है गुरुजी का छोटे से सोफे पे, क्योंकि जब मेरे हस्बैंड ने देखा कि ये भी मान रही है तो इन्होंने गद्दी लगा दी थी ऊपर। हमने एक छोटा सा सोफा लाया था और उस पर गुरुजी का स्वरूप रख के गुरुजी की गद्दी लगा दी थी, जो कि हमने 2018 में ही लगाई थी, है ना? 2018 में ही लगाई थी ना, कोरोना के टाइम ही गद्दी गुरुजी की, है ना, है ना?
क्या?
हाँ, उन्नीस को शायद, उन्नीस की स्टार्टिंग में, उन्नीस के स्टार्टिंग में ही हमने गद्दी लगा दी थी।
अठारह उन्नीस को लगाए थे शायद। हम्म।
तो मेरी बेटी बोलती, मम्मा यहाँ से ना कोई गंजे से अंकल निकल के आए हैं और मेरे कमरे में आए हैं, और उसके बाद मेरे कमरे की हालत देखिए कितनी खुशबू आ रही है। तो संगत जी ये मैं ब्लेस हो गई और फिर से मैं गुरुजी गुरुजी करने लगी। और फिर थोड़े दिनों बाद मैं मस्त हो गई अपनी, क्या करूँ, क्योंकि एक्चुअली मैं बड़ी जल्दी ना बिलीव नहीं करती और गुरुजी ने मेरे साथ कनेक्शन बनाने की इतनी कोशिश की, पर मेरा कनेक्शन हर बार टूट जाता था। पहले जब सपने में दर्शन दिए, फिर जब वो फ्रेगरेंस आई, और तीसरी बार मैं यहाँ नीचे पोर्शन में आज जहाँ मैंने गुरुजी का दरबार बनाया हुआ है, गुरुजी का कमरा बनाया हुआ है, तो वहाँ पर एक कर्टन था मेरे घर पे, तो वहाँ जो कर्टन लगे थे ब्राउन कलर के, तो उनमें गुरुजी के दर्शन हुए मुझे और मैंने सभी को दिखाए, मुझे गुरुजी दिखे, पर फिर भी मेरा कनेक्शन नहीं बन पाया। लेकिन फाइनली जब गुरुजी ने मेरा हाथ पकड़ लिया संगत जी, ये जो हाथ पे आपको मैं दिखाऊंगी, अगर आप देख पाएंगे तो ये ऐसे दिख क्यों नहीं रहा आज, यहाँ मेरी हथेली पे संगत जी यहाँ एक ओम उभर के आ गया। मैं आपको बैक कैमरा करके दिखाती हूँ संगत जी। फाइनली संगत जी जब ये ओम उभर के मेरे हाथ पे बन के आ गया, ये जो बेंस का ओम दिख रहा है, ये शायद आपको दिख रहा है कि नहीं, ये यहाँ से मैं ये थंब इकट्ठा कर रही हूँ, ये देखिए मेरी बेंस का हाथ में ये ओम बन गया। फाइनली जब गुरुजी ने मेरा अपना और मेरा कनेक्शन स्ट्रांग वाला कर दिया, ये निशानी दे दी मुझे। ये देखिए मैं कैसे उंगली लगा के दिखाऊं, आप दिखाना, ये दिखाना संगत को। हाँ जी, खो गए हो आप लीड लगा के, आपको सुनाई भी नहीं दे रहा मैं क्या कह रही हूँ।
हम्म।
ये ओम दिखाना, ये जो मेरी हाथ पे बना हुआ है, ये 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 हाँ हाँ जी संगत जी, तो ये जो ओम है जब ये बन गया तो फिर जाके मेरा विश्वास बढ़ा कि गुरुजी ने मुझे इतने दर्शन दिए हैं, इतना अपना होने का प्रमाण दिया है, तो मैं क्या क्यों ना जुड़ूं उनके साथ। इसके बाद मेरे साथ एक से एक बढ़ के सत्संग होना शुरू हो गए। इतने सत्संग हैं मेरे पास कि अगर मैं आपको सुनाती रही सुनाती रही तो दस दिन लग जाएंगे, मेरे सत्संग ख़त्म नहीं होंगे, मेरा मुंह बंद नहीं होगा। और उन्हीं दिनों मेरी एक कटरा से भाभी आए हमें शादी का कार्ड देने, तो जब वो मेरी लॉबी में बैठे हुए थे तो संगत जी उनको इतनी फ्रेगरेंस आई, इतनी फ्रेगरेंस, और ना ही कोई धूप ना अगरबत्ती ना कोई गुलाब, तो वो हैरान रह गई थी कि ये अचानक से इतनी फ्रेगरेंस कहाँ से आई है। और जब वो घर वापस गई तो मुझे फ़ोन करके बताती, अनु जब मैं तेरे घर से आई हूँ तो जो तेरे घर के बाहर जो शोरूम है ख्वाब वाला लिंक रोड में, मुझे वहाँ तक वो फ्रेगरेंस आती रही और उधर जाके ख़त्म हुई है। तो कहने का मतलब ये है कि गुरु जी हर एक के साथ हैं, हर एक को ब्लेस करते हैं, हर एक के साथ कनेक्शन बनाते हैं। बट मेरा जो अपने वाला मेरा कनेक्शन है, किस तरह से मुझे गुरु महाराज जी ने अपने साथ ज़बरदस्ती कनेक्ट किया है, तो मैं कितनी लकी हूँ, मैं कितनी बड़ी पावर से दूर हो रही थी, खुद को विश्वास नहीं कर रही थी, मेरा विश्वास डगमगा रहा था। तो संगत जी ये मेरा सत्संग था कि मैं कैसे कनेक्ट हुई थी। तो ये मैंने आपको कुछ दो तीन सत्संग अपने शेयर किए हैं और उसके बाद तो बहुत सारे सत्संग हैं, तो कभी ना कभी मौका मिला तो मैं शेयर करती रहूँगी आपके साथ। बस बहुत सारी संगत जाना चाहती थी कि मेरा कनेक्शन कैसे बना, तो संगत जी मेरा कनेक्शन ऐसे ही बना है। रात के टाइम में मेरे कान में गुरुजी ने ओम नमः शिवाय का जप बोला, फिर उसके बाद मेरी बेटी के कमरे में फ्रेगरेंसेस आई, उसके बाद मेरे जो मंदिर, जो सॉरी आज मंदिर वाला रूम है, ड्राइंग रूम था वो मेरा कभी, तो उस पर कर्टन पे दर्शन दिए और मेरे हाथ में जब ओम बना तो मेरा स्ट्रांग वाला कनेक्शन बन गया। और आज इतना स्ट्रांग कनेक्शन है कि मैं ये जो बातचीत करती हूँ तो मुझे लगता है कि ये गुरुजी करा रहे हैं, वो कराते हैं और मैं करती हूँ। और जो भी हूँ आज आपके सामने गुरु महाराज जी की कृपा है, गुरु महाराज जी की दया है, वो बुलवाते हैं मैं बोलती हूँ, वो हाजिरी लगवाते हैं मैं लगाती हूँ, वो जयकारे लगवाते हैं मैं लगाती हूँ। क्योंकि संगत जी जब आप अनकंडीशनली किसी शक्ति पे बिलीव करते हैं ना, तो और अपने जीवन की नैया, अपने जीवन की डोर उनके हाथों में थमा देते हैं ना, तो फिर सब उनकी इच्छा से होता है, उनकी इच्छा के विरुद्ध कुछ भी नहीं होता संगत जी। और जब कभी कभार मुझे वक्त मिलता है वीडियोस अपनी देखने का तो मैं देखती हूँ कि मुझे इतनी प्रॉब्लम है मेरे सेंट में, कितनी ज़्यादा, आज भी आप लोग भी मेरी वीडियोस देख के समझ ही जाते होंगे, बट कुछ शब्द मेरे इतने क्लियर और इतने प्योर होते हैं कि मुझे खुद भी समझ नहीं आता ये मैंने कैसे बोला और कहाँ से ये मेरे जहन में ये शब्द आए हैं। तो ये गुरु महाराज जी की कृपा है, वही बुलवाते हैं, मैं बार बार कहती हूँ। तो हमेशा कोशिश करें किसी को खुशी देने की। जैसे अब बहुत सारी संगत मुझसे कंप्लेन करती है कि अनुराधा तुम जयकारे क्यों लगवाती हो, गुरु महाराज जी के दरबार में जयकारे नहीं लगते। तो संगत जी ऐसा नहीं है, हाँ बड़े मंदिर में जयकारे नहीं लगते, कहीं भी जयकारे नहीं लगते, बट मेरा बिलीव कीजिए संगत जी, मैं मैं किसी भी चीज़ के चीज़ के विरुद्ध नहीं जाना चाहती, ना ही कुछ गलत करना चाहती हूँ। अपने आप मेरा मुंह खुल जाता है, अपने आप मेरे मुंह से लगते हैं जयकारे, मैं क्या करूँ। अब ये गुरु महाराज जी जाने कि वो मेरे से क्यों करवाते हैं ऐसा। मैं लाख कोशिश करूँ। और संगत जी अगर आपको लगता है मैं साथ साथ भजन गाती हूँ, मैं साथ साथ नहीं गाती हूँ। जब मैं अपनी वीडियो एडिटिंग करती हूँ तो ही मैं जब वीडियो एडिट करती हूँ उस वक्त रिकॉर्ड करती हूँ अपनी आवाज़, तो मैं साथ साथ भजन नहीं गाती हूँ। रही डिसिप्लिन की बात, तो जब भी हम सत्संग करते हैं तो पूरा डिसिप्लिन होता है उसमें। अब संगत को भी चाहिए कि वो हमारा साथ दे। आप नोटिस करते होंगे कितनी संगत होती है जो पीछे मुड़ के देख रही है, कोई शोर डाल रही है या कोई फ़ोन को लगी है, तो इसमें हमारी क्या गलती है संगत जी। तो संगत जी आपको खुद समझना चाहिए, हमारा साथ देना चाहिए, क्योंकि करो आप कुछ भी करेंगे तो बात हम पे ही उठ के आती है। तो प्लीज़ अपना योगदान दें, अपना प्यार दें अपनी अनुराधा को इस सच्चाई के रास्ते पे चलने की। और मेरे से कोई भी गलती होती हो तो मुझे माफ़ करना। और रही बात गुरु जी के ये जो जय जय गुरु जी मैं बोलती हूँ, तो मैं सच्ची कह रही हूँ संगत जी, मुझे कुछ नहीं आता था, वो बुलवाते हैं मैं बोलती हूँ। और शायद जिस दिन मैं सोचूं ना कि आज मैं कुछ नहीं बोलूँगी, तुरंत उसी वक्त गुरु जी का मैसेज आ जाएगा, की गल है कुड़िए, आज तू अपनी हाजिरी नहीं लगानी। और ऐसा मेरे साथ एक बार नहीं अनेकों बार हो चुका है। कितने मेरे पास स्क्रीनशॉट्स हैं, मैं आपको क्लैरिफिकेशन नहीं दे रही हूँ, ये एक दिल की सच्चाई बता रही हूँ, जो भी मेरे साथ होता है जहाँ हुआ है। तो।
ऐश कर की बात तो ये है कि एक बार मुझे गुरुजी का सपना आया था जिसमें गुरुजी ऐसे डांस करा रहे थे, ऐसे ऐश करा रहे थे। तो मेरे को हुआ कि बताऊं ना मैं उनको, फिर कंप्लेन करते हैं मुझे बहुत सारे लोग, तो जो दिल में है वो बात करनी चाहिए। तो संगत जी, जब हमारा सत्संग कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद अगर हम कुछ पल की खुशी अपनी संगत को दे सकते हैं तो उसमें क्या हर्ज है। प्यारे गुरु महाराज जी कहते हैं कि तू किसी दे चेहरे ते रौनक लाई, रौनक लैके आई, खुशियाँ लैके आई, तो उस ऐश कराने से पल भर की खुशी मिलती है। हर बंदा ऐश करना चाहता है, अपने परिवार में खुशी की ऐश करना चाहता है, सुख की ऐश पाना चाहता है, गुरु नाम में डूबे डूब के मस्त होने की ऐश करना चाहता है। तो मस्त मगन होके वो ऐश करना चाहते हैं, तो उसमें क्या हर्ज है संगत जी? कोई हर्ज नहीं है। पल भर की खुशी देना कोई पाप नहीं है। हर बंदा दुखी है अपनी लाइफ में, हर बंदे को कोई ना कोई तकलीफ है, हर बंदे को कष्ट है।
हम्म।
क्या वीडियो देख रहे हो? <laughs> तो देखो ये बच्ची भी ऐश कर रही है, देखो अब बताओ कितनी प्यारी ऐश कर रही है।
कितना प्यारा करा रही।
इस बच्ची की खुशी देख के किसको खुशी नहीं मिलेगी संगत जी, बताओ जरा। तो इसमें क्या गुनाह है? छोटे छोटे बच्चे भी रंगे हुए हैं गुरु जी के रंग में, तो ये कोई गुनाह नहीं है। सत्संग में बिल्कुल भी शोर हम नहीं डालते हैं। उसके बाद का जो समय होता है तो उस वक्त अगर हम कुछ करते हैं तो उसमें आप हमारा साथ दें, ना ही कमियां निकालें, ना ही गलत कमेंट करें, क्योंकि अच्छा नहीं लगता संगत जी। आप मेरा प्यार हो, आप मेरी हिम्मत हो, आप मेरा साथ हो। आप गुरुजी ने अगर ये सब करा रहे हैं, अगर आप इन चीज़ों में बिलीव करते हैं कि जब हम गुरुजी के रास्ते पर चलते हैं तो वो कराते हैं और हम करते हैं, तो प्लीज़ नुस्ख ना निकाल कर जो मेरी अंदर की मेरी खुद की पर्सनली कमियां हैं वो मुझे बताएं।
कितना प्यारा कर रही है।
गुरु महाराज के जो रास्ते पे मैं ये जो चल के करा रही हूँ इसकी ये कमियां मत निकालें और गंदे गंदे कमेंट मत करें। और बहुत सारी संगत ऐसी है जो सपोर्ट करती है, जो साथ देती है। मैं नहीं कहती कि आप मेरे गलत में सपोर्ट करो, जो सही है कम से कम उसको तो सपोर्ट करो। तो बहुत बड़ी वीडियो हो गई है आज मेरे सत्संग की, और आज का टाइम पतिदेव के साथ स्पेंड हो गया है। कहीं ना कहीं इनको बहुत फीवर था और अभी थोड़ा रिलैक्स भी लग रहे हैं, क्योंकि संगत जी अच्छा लगता है सभी को अपने दिल की बातचीत करना, मन की बातचीत करना। और एक सत्संग शेयर करना चाहती थी और दो दो सत्संग शेयर हो गया, अंकल का भी शेयर हो गया कि उनका कनेक्शन कैसे बना। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और हाथ जोड़ के आप दोनों, आप दोनों से <laughs> आप सबसे मैं करती हूँ विनती कि मेरे चैनल को कीजिए लाइक और सब्सक्राइब, और ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास कीजिए गुरु महाराज से जुड़ने का, उनकी हाजिरी लगाने का। कमेंट सेक्शन में जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी लिखना मत भूलिए। और आपको एक बात बता दूं, कोई पैसा नहीं लगेगा आपका, प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। टाटा बाय बाय, जय गुरु जी, जयकारा मेरी शेरा वाली दा, बोल सांचे दरबार की जय।